हम सब आज़ादी के 75वें साल को मना रहे हैं, इसे अमृत महोत्सव की तरह मना रहे हैं। कोविड काल में जितनी भी परिस्थितियाँ दुर्गम हुई, उसके बाद अब भारत फिर से, अ, तेज़ी से उभरते हुए अर्थव्यवस्था बनने की तैयारी में है और इस पूरी तैयारी में जिस तरह के आर्थिक सुधार का सिलसिला सरकार ने किया है, ये एक कैटलिस्ट का काम कर रही है, खासतौर पर उन उद्योगों के लिए जिन्होंने कोविड के दौरान सबसे ज़्यादा मार झेली है, लेकिन अब वो भी सर उठा रहे हैं। और इसी में से एक है रियल एस्टेट और इससे जुड़े उद्योग, जिन्होंने काफ़ी एक स्लो डाउन देखा, लेकिन अब वो भी तैयार हैं भारत के साथ कदम ताल मिलाने के लिए। तो TV9 Bharatvarsh और Orientbell Tiles लेकर आया है building a new India forum. इस फोरम में हमारी कोशिश होगी देश के नीति निर्माताओं, रियलिटी विशेषज्ञों और रियल एस्टेट के प्रमुखों से बात कर कर ये समझने की कि रियल एस्टेट की चुनौतियां क्या हैं, समाधान क्या हो सकते हैं और एक न्यू और स्मार्ट इंडिया कैसे बन सकता है। तो आप सभी का बहुत फिर से एक बार धन्यवाद मैं करना चाहूंगी और इस फोरम की शुरुआत करते हैं उस सोच को समझने के साथ कि हम ये फोरम क्यों कर रहे हैं।
भारत विकास के नए-नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है और तरक्की के पथ पर लगातार आगे बढ़ते हुए पूरे विश्व का मार्गदर्शन कर रहा है। अपने सामर्थ्य और संसाधनों के दम पर देश नई ऊंचाइयां छू रहा है। देश के इस नवनिर्माण की नींव और मजबूत हो, ये सुनिश्चित करने के लिए TV9 Bharatvarsh और ओरिएंट बेल लेकर आए हैं एक अनोखी पहल, Building A New India. इसमें हमारा साथ दे रहे हैं देश के दिग्गज बिल्डर्स और रियल एस्टेट सेक्टर से जुड़ी जानी मानी हस्तियां, जिससे सेक्टर से जुड़े सभी मुद्दों पर विस्तार से चर्चा हो सके और न्यू इंडिया का सुनहरा सपना सच किया जा सके।
आपको शुक्रिया करने के लिए और आज के सेरेमनी की शुरुआत करने के लिए मैं आमंत्रित करना चाहूंगी सबसे पहले Orientbell Tiles के मैनेजिंग डायरेक्टर मिस्टर मधुर डागा जी को। Please sir.
Our, uh, goal today to kick off this, uh, TV series is कि हम key policy makers, builders, real estate influencers को हम साथ लाएं जिससे we can discuss so many issues which are opportunities, maybe some of them are concerns. ये डिस्कशन जो भी हम करेंगे, अल्टीमेटली जो भी इस रूम में हम डिस्कस करेंगे, कहीं ना कहीं वो एक एंड कंज्यूमर को अफेक्ट करेगा।
तो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ओरिएंट बेल के लिए वो है, while building a new India, how do we make it easy for the end consumer. पिछले कुछ सालों में हमने देखा है कि टेक्नोलॉजी से सब कुछ इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन हो रहा है। चाहे आप एक, अ, टैक्सी को बुक करना चाहें, चाहे मूवी टिकट बुक करना चाहें, जो भी करना चाहें, it's very easy now, it's very convenient. क्या टाइल बाइंग, टाइल सिलेक्शन इतना ईजी आज है? अगर नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं? So this is what is most important to the company. हम बहुत चीज़ें अब बहुत एरियाज में इनोवेट कर रहे हैं और वो करते रहेंगे, बट ये जो एक स्पेशल एरिया है, how do we make this easy and convenient for our end customers. So ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारी कंपनी के लिए इंपॉर्टेंट है। और जैसे प्रियंका ने कहा, without all of you here ये डिस्कशन अधूरी है। This, this can, you know, this can never be complete.
Thank you, thank you mister Daga, thank you so much. नए भारत के निर्माण का वक्त आ गया है, लेकिन ये कैसे होगा? और जब बात होती है building a new India, building a smart India, तो चार बिंदु जो हैं वो बहुत अहम हो जाते हैं। वो चार बिंदु कौन से हैं? सबसे पहले हमारी नीतियां, रियलिटी को पुश करने के लिए, इसे आगे बढ़ावा देने के लिए किस तरह की नीतियों की ज़रूरत है। दूसरी बात आती है कि वक्त के साथ किस तरह से टेक्नोलॉजी के साथ ये कदम ताल मिला सकते हैं। तीसरी बात आती है कि कैपिटल, इनके पास क्या अपने भवनों को बनाने के लिए उस तरह के पूंजी, अ, की जो आवश्यकता है वो है या नहीं है। और चौथी बात जो सबसे अहम है वो ये है कि जो घर खरीदना चाहता है, जो घर में निवेश करना चाहता है, उसके लिए कितनी सुरक्षा है। इन चारों ही बिंदुओं पर सरकार भी काम कर रही है, लेकिन स्टेक होल्डर्स को क्या चाहिए यही हम समझने वाले हैं। आप सभी का धन्यवाद, आज हमारे लिए आप लोगों ने इस फोरम में वक्त निकाला। डॉक्टर खंडेलवाल, मैं आपसे शुरू करना चाहूँगी। RERA जो है, रियल एस्टेट रेगुलेशन जो है, ये सबसे अहम नीति एक रही रियल एस्टेट की पूरी दशा दिशा सूरत बदलने में। अब इसके इम्प्लीमेंटेशन को आपने बहुत एक्टिवली एकदम सामने से जो है इसे आपने पूरा करके दिखाया, पूरा किया और अभी भी आप कर रहे हैं इस पर काम। आपको क्या लगता है, अ, इसका इम्प्लीमेंटेशन जो रहा, इसने रियल एस्टेट के लैंडस्केप को कितना बदला?
रियल एस्टेट में चूँकि सबसे बड़ी एक कमी रही थी कि ये अनरेगुलेटेड सेक्टर था। बहुत अच्छे बिल्डर्स हिंदुस्तान ने दिए, बहुत अच्छे लोगों ने, एंटरप्रेन्योर्स बहुत अच्छे पैदा हुए जिन लोगों ने अच्छा काम करके दिखाया, लेकिन कुछ लोगों ने बिजनेस की गलत नीतियों के कारण कुछ इस प्रकार की चीज़ें की जिससे कि इन्वेस्टर का या इससे कहा है कि रियल एस्टेट बायर का कॉन्फिडेंस सिस्टम में कम हुआ। टाइम पर प्रॉपर्टी का ना देना, प्रॉपर्टी में झूठे वायदे करना, कहना कुछ डिलीवर कुछ करना, पैसा ले लेना और कंस्ट्रक्शन शुरू ही ना होना। तो लोगों के साथ लोगों को लगने लगा कि भाई कहीं चीटिंग तो नहीं हो रही है उनके साथ। और जब बहुत सारे लोगों के साथ इस तरह की घटनाएं घटनी, मुख्यतः बॉम्बे, गुड़गांव, नोएडा, तब ये इस कानून की ज़रूरत महसूस की गई। और इस कानून के लिए जैसे नारेडको ऐसी संस्थाएं, क्रेडाई है, नारेडको है, इवन बिल्डर्स जो अच्छे बिल्डर्स थे, they were also for it, भाई there should be some kind of regulation ताकि लोगों का कॉन्फिडेंस कम नहीं हो। Registration of real estate projects and registration of real estate agents. इस चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी, कोई भी प्रोजेक्ट जिसकी मार्केटिंग हो, बुकिंग हो, सेलिंग हो, इंड्यूसमेंट हो, एडवर्टाइजमेंट हो, उस सब के लिए जरूरी ये था कि पहले वो प्रोजेक्ट रेरा पर रजिस्टर्ड होना चाहिए। रजिस्ट्रेशन मतलब RERA is not licensing, RERA is only registering the information about the project. Registration होना चाहिए। तो नए प्रोजेक्ट में तो कोई भ्रांति थी नहीं। जब ये कानून आया, उस कानून के बाद जब भी कोई नया प्रोजेक्ट आएगा, नए प्रोजेक्ट में जब भी मार्केटिंग होगी, नए जब भी एडवर्टाइजमेंट जारी होगा, तो ये रजिस्ट्रेशन कराना होगा।
प्रदीप जी, मैं आप, आपके पास आना चाहूँगी। रैपिड अर्बनाइजेशन के बाद जो एक घरों की ज़रूरत जो पड़ी और उसमें affordable housing ने क्या भूमिका निभाई है, आप लोगों ने क्या बदलाव देखा है? आप सबसे पहले थे मुझे लगता है affordable housing को, अ, हरियाणा के स्पेस में लाने वालों में से।
Affordable housing, जैसा कि मैं पहले भी कहता रहा हूँ, एक ड्राइवर की तरह आया है इस पूरी इंडस्ट्री में। आप देखें कि पिछले पाँच साल में affordable housing ने पूरे रियल एस्टेट को चेंज कर दिया है। प्रीमियम सेगमेंट का एक अपना रोल है, लेकिन affordable housing ने, क्योंकि इस देश की अगर हम जनता की बात करें तो 90% से ज़्यादा जो पॉपुलेशन है वो affordable housing के लिए ही बनी है, क्योंकि लगभग 34% जनता ऐसी है जिसको एल आई जी या एम आई जी सेगमेंट चाहिए, और लगभग 56% जनता ऐसी है जिसे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के फ्लैट चाहिए। तो 90% से ज़्यादा जनता जहां affordable housing की नीड रखती हो, तो मुझे लगता है कि वहाँ पे affordable housing का फ्यूचर बहुत ब्राइट है। रिसेंट में एक पॉलिसी अभी पिछले 2-3 साल में काफ़ी ज़्यादा प्रचलन में आई है, दीनदयाल जन आवास योजना। उसके अंदर गवर्नमेंट का जो मेन एम था कि हरियाणा में लगभग 3000 से भी ज़्यादा ऐसी अनरेगुलराइज कॉलोनी थी जहां लोगों ने प्लॉट्स को काटा और सेल कर दिया, तो एक बहुत बड़ी मशरूमिंग क्रिएट हो गई थी। उसको बस्ट करने के लिए हरियाणा गवर्नमेंट एक पॉलिसी लेके आई, दीनदयाल जन आवास योजना, जिसमें छोटे प्लॉट्स 80 मीटर से लेके 150 मीटर तक के आप लोगों को प्रोवाइड करा सकते हैं, क्योंकि पहले इस साइज़ के प्लॉट की अवेलेबिलिटी नहीं थी। अब ये भी अगर पॉलिसी देखें तो ये कॉमन मैन से रिलेटेड है, जहां आप उसको 40-50 लाख रुपए में एक प्लॉट अवेलेबल कराते हैं, या अगर फ्लोर्स की भी बात करें उनके ऊपर बनाने की, तो फ्लोर भी उसको 40-50 लाख रुपए में आप प्रोवाइड करा देते हैं।
Thank you.
बिल्कुल, तो Affordable housing का तो हब है ही गुड़गांव, लेकिन हम सब गुड़गांव को Premium Housing के हब के तौर पर भी जानते हैं और इसलिए प्रवीण जी से मैं यही पूछना चाहूँगी, प्रवीण जी, कोविड का समय कितना बुरा रहा और अब किस तरह की डिमांड Premium Housing में है?
कोविड की वजह से लोगों को ये भी लगा, जो वर्क फ्रॉम होम आया उसकी वजह से लोगों को बड़े घर की रिक्वायरमेंट भी आई कि एक रूम उनको ऑफिस की तरह भी उनको यूज़ करना है। तो जिस जो थ्री बेडरूम में रहते थे उनको फोर बेडरूम की रिक्वायरमेंट आई, या टू बेडरूम में रहते थे उनको थ्री बेडरूम की रिक्वायरमेंट आई। तो इस वजह से कोविड के बाद और पिछले दो साल आप ये देखें कि नए प्रोजेक्ट लॉन्च भी नहीं हुए और डिमांड तो हमेशा रहती है मार्केट में, उसकी वजह से जो ये आफ्टर कोविड ये डिमांड थोड़ी सी affordable housing में तो है ही है पहले की तरह, बट जो प्रीमियम सेगमेंट है या मिड सेगमेंट है उसके अंदर भी काफ़ी डिमांड निकल के आई है। इसके पीछे कुछ और भी रीजंस हैं, जैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक्स के बहुत कम हो गए हैं, वो एक बड़ा रीज़न है।
बिल्कुल।
कुछ स्टेट्स ने स्टैम्प ड्यूटी के अंदर भी काफ़ी रियायत दी है, उसकी वजह से भी डिमांड निकली है।
मिस्टर नेहरू, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आपको क्या लग रहा है रियल एस्टेट के लिए ये समय, इसमें क्या चैलेंजेस आप देख रहे हैं और अब क्या किए जाने की ज़रूरत आपको लग रही है अभी?
जो वी शेप रिकवरी है वो रियलिटी है एंड उसमें I think real estate we के टॉप पे है, दैट्स वन पार्ट। अभी दूसरी इशू है affordable housing. There sir ने कहा lot of projects are there Gurgaon. In fact मैंने खुद विटनेस किया है कि जो quality, I am from the technical side, construction side, जो quality of affordable housing projects I have seen some which are totally monolithic with Mivan और some technology, और it is much better than the neighbouring projects, without naming of course the builders, which they are selling at 80-90 lakh rupees in apartment. The apartment 20-22 लाख में बेच रहे हैं। और अभी icing on the cake, they are even offering parking, which was earlier not the case. And उससे क्या होता है, द मोमेंट आप पार्किंग ऑफर करते हैं, जो मिलीनियल्स हैं, जो, जो यंग ब्रिगेड है, जो 20 22 25 साल के हैं, they are also looking at an item कि हम यहाँ खरीद सकते हैं, because there is for them parking is very important. Affordable housing, the focus is on the research on the community, that how good a community can be so I can attract more people. But in luxury housing, the customer is my focal point, because what will I give him or her? And then comes the issue of material specifications. Now, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो सर भी सोच रहे होंगे, workmanship skill. I am producing a 9 crore rupee apartment, or maybe we have in Gurgaon, Golf Course Road, 20-30 crore. But the workmanship, where will we will get an Italian marble of 500,000 rupees a square foot, but the workmanship to convert that into a good product is a problem.
तो इसी नोट पर मैं, अ, कुछ वो आवाज़ें अब आपके सामने रखना चाहूँगी जो कि इस रियल एस्टेट के रियल स्टेक होल्डर हैं, यानी कि वो यूज़र्स, वो घर खरीदार, उनके विचार आपके सामने रखते हैं।
मैं affordable housing इसलिए प्रेफर करती हूँ क्योंकि घर एक सपना सबका होता है। जब तक हम प्रीमियम नहीं पहुँचते हैं तब तक अफोर्डेबल में मेरा सारी मुझे फैसिलिटीज़ मिल रही है, मुझे गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट है, इंसेंटिव स्कीम है, मेरा एक खुद का अपना घर है और सबसे बड़ी बात मेरा एक पैसा जो है वो चैनलाइज हो रहा है। तो छोटा ही सही लेकिन अपना घर है, तो इस वजह से मुझे हमेशा लगता है affordable housing is the best option.
देखिए, जैसे कि नाम में ही है कि प्रीमियम, प्रीमियम मीन्स क्लास, तो डेफिनेटली एक तो मैं क्लास देखता हूँ उस प्रीमियम घर में, प्लस वर्थफुल है। अगर मैं उसमें अच्छा पैसा लगा रहा हूँ तो उस हिसाब से मुझे फैसिलिटी भी प्रोवाइड होगी, लाइक इंटीरियर, और जो कंस्ट्रक्शन में जितना भी उसमें मटेरियल यूज़ होगा वो डेफिनेटली एक अच्छी क्लास का होगा। फैमिली के लिए एक इंटीरियर बहुत अच्छा हो, सब तरीके की फैसिलिटीज़ हो उस घर में।
Affordable housing स्कीम के दौरान मुझे ये ऐसा लगता है कि जो मेरा सपना है एक अपना घर बनाने का, वो affordable housing स्कीम के अंडर ही मैं पूरा कर सकता हूँ, क्योंकि जो बेनिफिट्स इसमें मुझे मिलते हैं, जो सरकार की तरफ से रियायतें मिलती हैं, जो मेरा एक मिडिल क्लास आदमी का जो सपना होता है घर बनाने का, वो मुझे लगता है कि affordable housing स्कीम के अंदर ही पूरा हो सकता है। एक मिडिल क्लास आदमी के लिए एक सबसे बड़ा सपना होता है कि अपना एक वो घर बनाए, अपने, अपने रहते रहते अपने आगे वालों के लिए, अपनी जन, आगे वाली जनरेशन के लिए घर छोड़ के जाए।
प्रीमियम सेगमेंट में जाने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि बिल्डर उसमें बेटर काम करके देता है। हमें जो घर बना के देता है उसमें वुड वर्क बेटर होता है, उसमें बेटर एमिनिटीज़ दी जाती हैं, अच्छे से काम पीओपी वगैरह करके देता है। हाँ, थोड़ा एक्सपेंसिव ज़रूर होता है बट उसकी क्वालिटी वगैरह बेटर होती है।
इसी के साथ इस फोरम को हम यहाँ पर रैप अप करेंगे। चलिए तो सबकी बात सुन ली और यहाँ हमारे साथ जो लोग आज जुड़े हुए हैं सभी अपने आप में जाने माने चेहरे हैं। Orientbell Tiles के एमडी मधु डागा जी के पास जाना चाहूँगी। आपने सुना मिस्टर डागा, यहाँ पर जो बातचीत हुई, आपका क्या व्यू निकलता है, आप क्या सोचते हैं? प्रीमियम और affordable दोनों को आप सप्लाई करते हैं, आप उनके एक बड़े सप्लायर हैं, इनकी बात को सुनकर आपको क्या लगता है, इनकी चुनौतियाँ और आ, क्या आगे किए जाने की गुंजाइश है?
प्रिडोमिनेंटली जो मार्केट है वो, वो affordable housing का है, and this is not a surprise. लेकिन टाइल्स एक, एक ऐसा प्रोडक्ट है जो ये डिस्क्रिमिनेट नहीं करता है। Tiles are equally used in, in affordable housing and also in premium housing. जो सबसे बड़ा चेंज हमारे लिए आया है, and where I feel very proud at Orientbell की क्वालिटी, वैरायटी, ये तो हम लोग पहले भी देते थे और देते रहेंगे, चाहे वो अफोर्डेबल हो या प्रीमियम हो। Now with the introduction of RERA, there is much needed pressure to deliver on time. Tile एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आप एक बार लगा देंगे तो उसको एक दिन, एक हफ्ते, एक साल में चेंज नहीं करेंगे। It's a long term investment. Tile का कॉस्ट पूरे प्रोजेक्ट में चाहे 1% से भी कम हो, लेकिन जो उसकी एस्थेटिक वैल्यू है वो ऑलमोस्ट 80-90% है। तो चाहे अफोर्डेबल हो या प्रीमियम हो, we have to make sure कि हम एक एक कस्टमर को चॉइस दें। तो वहाँ हमने टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छी तरह अब्जॉर्ब किया है और हमारे कस्टमर्स को ये मालूम है using technology they are able to select tiles very easily.
We did discuss a lot of challenges like capital, you know, the financial, uh, sort of hand-holding, uh, the, the lack of skilled labor. But what is, according to you, when you are working on the ground, is the key challenges that you wanted to be addressed?
The cost pressures that we have seen uh, in the last uh, few months. Post-COVID, due to you know, the supply chain disruptions globally, the prices have gone haywire. What we have factored in at the time of uh, pricing our product, you know, now all those calculations have gone haywire. But given the RERA environment that we are working in, we cannot increase our prices to our customers. Our prices to our customers are escalation free, whereas on the cost side, we are facing uh, huge pressures. How do we deal with this situation? This is something which is on top of our mind, which we are trying to internally grapple with, uh, where, you know, the kind of uh, all our contracts with our uh, contractors, they are simply saying that we cannot honor these contracts. So we need escalations, but although those contracts are escalation free.
Affordable housing में आपको क्या लगता है और क्या किए जाने की ज़रूरत है?
अफोर्डेबिलिटी एक जस्ट, अ, हर चीज़ की अपनी एक कीमत है। मान लो कोई अगर 2000 स्क्वायर फीट का फ्लैट ले रहा है और उसको अगर वो 4000 की जगह 5000 में ले रहा है, 6000 में ले रहा है, तो वो भी वो अफोर्डेबल है। ज़रूरी नहीं है कि वो अफोर्डेबल का सेगमेंट छोटा या प्राइजेस से ही है डि-, डिफाइन। अफोर्डेबल बड़े में भी हो सकता है। मान लो एक लेक्सस कार है, वो इतनी महँगी है और उसी के कंपटीशन में उससे बेहतर अगर कोई डिज़ाइनिंग और, अ, गाड़ी की वो बना दें और वो उसमें उतने ही मतलब इलेक्ट्रिक और जितने भी नए कंसेप्ट आ रहे हैं वो आ जाएं उसमें, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हैं, तो वो कार वो उतने प्राइस से आधे प्राइस में भी कोई बिल्डर, कोई मैन्युफैक्चरर दे रहा है, तो मेरे हिसाब से वो समय आने वाला है। ऐसे ही कोर कंपटीशन चलेगा।
स्टैम्प ड्यूटी को लेकर के उसको क्या एक लो रजीम में लाना चाहिए या, अ, उससे बेहतर आप लोगों को सपोर्ट मिलेगा?
यस यस, बिल्कुल सपोर्ट मिलेगा। स्टैम्प ड्यूटी जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट प्ले करता है इस, इसके अंदर।
सर थोड़ा सा ऊपर माइक करिए।
कंज्यूमर के डिसीजन मेकिंग में बहुत इम्पोर्टेंट है। What I feel, कुछ टाइम पहले, कुछ साल पहले ये अप्रॉक्सीमेटली छः परसेंट के आसपास हुआ करता था। अगर ये जितना नीचे जाएगा uh, उतना ही कंज्यूमर को डिसीजन मेकिंग में और ज़्यादा रियायत मिलेगी और उसको जो है डिसीजन मेकिंग में बहुत अच्छा uh, वो मिलेगा। इससे सेल्स भी बढ़ेगी डेवलपर्स की, तो वो एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है।
चुनौतियां बहुत सारी हैं और इन सब के बीच में आपको क्या लगता है कोविड ने क्या सिखाया है डेवलपर्स को?
एक तो everybody has become very disciplined, I mean that is that is one.
Second thing, मतलब the developer particularly, because in COVID the biggest challenge for a developer was the scarcity of the manpower.
Hmm.
And because of that, basically the developer was not in position to complete the project in time. So keeping that thing in the mind, that most of the developer, what they are doing, they are using the modern technology, whether in terms of machinery, in terms of a tool tackle, in terms of a designing even. But if you have a good volume, so definitely the cost will be less, quality will be better, and time drastically it reduces.
दो रिपोर्ट्स हैं, दोनों मुझे अलग-अलग बातें कह रही है। एक रिपोर्ट कह रही है अफोर्डेबल बढ़ रहा है, एक रिपोर्ट कह रही है प्रीमियम में बाइंग बढ़ रही है। आप क्या फील करते हैं?
एक्चुअली बाइंग सब में बढ़ी है, अफोर्डेबल में भी बढ़ रही है, प्रीमियम में भी बढ़ रही है और मिड सेगमेंट में भी बाइंग बढ़ रही है। बाइंग सभी जगह बढ़ रही है। कस्टमर का सेंटिमेंट चेंज हुआ है थोड़ा सा कोविड के बाद से। एक इंटरेस्ट रेट कम हुए हैं, रेरा की वजह से थोड़ा सा डिसिप्लिन है सब चीज़ों में। तो जो फ्लाई बाय नाइट इन्वेस्टर्स वो थे, जो कि डेवलपर्स थे, वो वीड आउट हो चुके हैं सिस्टम से। तो अब जो प्लेयर्स बचे हैं मोस्टली वो बहुत क्वालिटी प्लेयर्स हैं। फिर इंटरेस्ट रेट कम होने की वजह से, रेरा की और बाकी सारी चीज़ों की वजह से लोगों का एक कॉन्फिडेंस ज़्यादा बिल्डअप हुआ है, तो लोग इन्वेस्ट पहले से ज़्यादा कर रहे हैं। अगर आप देखोगे तो लास्ट जो क्वार्टर था आपका 2021 का, उसमें करीब 73% क्वार्टर की रिकवरी थी और पिछले लास्ट, uh, फर्स्ट हाफ में इस साल के ओवरऑल रिकवरी करीब 75% की है। ये सारी चीज़ें जो हैं, अगर हम लोग इन सब चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करते हैं तो डिमांड सभी जगह बढ़ी है।
जी चलिए, thank you so much, thank you आप सभी का हमारे साथ इस फोरम में जुड़ने के लिए। आप तीनों का भी बहुत धन्यवाद। और, अ, चलिए डॉक्टर खंडेलवाल तो जा चुके हैं, लेकिन उनका भी धन्यवाद कि हमारे साथ थे। आप सभी का धन्यवाद, थैंक यू सो मच।